हेलो दोस्तों, welcome to apnasapnajrf and welcome to this video. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Part-A को कैसे तैयार करें। मतलब जो पेपर अभी हमारा दिसंबर 2023 में होने वाला है, उस पेपर के लिए हम Part-A की तैयारी कैसे करें इन 50 दिनों में, ठीक है। तो यदि आप भी CSIR-NET की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि CSIR paper के लिए जो कि दिसंबर 2023 में होने वाला है, जो दिसंबर 2023 वाला जो पेपर है हमारा CSIR-NET का, उसके अंदर तीन डेट दी गई हैं, 26, 27 एंड 28, 26, 27 एंड 28 दिसंबर, ये तीन डेट दी गई हैं। इसमें कभी भी आपका पेपर हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास जो है आज हो गया है 8 तारीख और पेपर है हमारा 26 में, तो यानी कि हम मान सकते हैं आपके पास 49 से 50 डेज अभी भी बाकी हैं जिसमें आप अपनी तैयारी को और भी अच्छे से कर सकते हैं। तो इन दिनों के अंदर अगर आपने Part-A को एक बार भी नहीं पढ़ा है या फिर अगर आपने पढ़ा भी है तो उसको आप कैसे तैयार करें कि इन 50 दिन में हमारा Part-A अच्छे से तैयार हो जाए। अब Part-A पर फोकस करने की क्या ज़रूरत है? अगर आप पेपर देने जा रहे हैं तो ऑब्वियसली आपको पैटर्न तो पता ही होगा कि Part-A के अंदर टोटल 20 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। आइदर वो लाइफ साइंस का हो, मैथमेटिक्स का हो, फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री का हो, जिसमें भी Part-A है उसके अंदर ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं। 20 में से आपको कोई 15 करने होते हैं और एक क्वेश्चन जो है 2 नंबर का होता है, तो मतलब कि हमें Part-A से 30 मार्क्स मिलते हैं, मतलब Part-A हमें 30 नंबर दे के जाता है। और अगर आप इस क्वेश्चन को गलत करते हैं तो यहाँ पर 0.5 की नेगेटिव मार्किंग होती है, ठीक है। तो ये 30 नंबर आप जानते ही होंगे कि कितनी वैल्यू को होल्ड करते हैं इस पेपर के अंदर, ये 30 नंबर। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपको 30 के 30 ही लेके आने हैं, लेकिन मैं ये भी नहीं कहना चाहती कि आप Part-A को बिल्कुल छोड़ ही दीजिए, इन 30 नंबर को बिल्कुल भी कैलकुलेट ना करें। ये 30 नंबर भी आपके लिए बहुत बहुत ज़रूरी होते हैं, ठीक है। अब ज़रूरी क्यों है, देखो इसके लिए मैं समझा देती हूँ। मानो Part-A में जो 30 नंबर मिलने वाले हैं, मोस्टली होता क्या है कि जो लाइफ साइंस के स्टूडेंट हैं वो Part-A को स्किप कर देते हैं, नहीं करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर एक ऐसा स्टूडेंट है जो अपने पार्ट बी और सी को तो कर ही रहा है, लेकिन साथ साथ वो Part-A की भी तैयारी कर रहा है, तो आप खुद ही देख सकते हैं कि कॉम्पिटिशन में आप दोनों हैं, आपने पार्ट बी और सी अच्छे से किया है, Part-A बिल्कुल भी नहीं किया है। लेकिन जो दूसरा स्टूडेंट है उसने पार्ट बी भी किया है, सी भी किया है और ए भी कर लिया है, ठीक है, बिल्कुल स्किप नहीं किया है, थोड़ा बहुत कर लिया है, तो वो पहले ही आपसे आगे है। अब मानो अगर उसने Part-A के दो क्वेश्चन भी अगर सॉल्व कर दिए, दो क्वेश्चन भी, तो वो 4 नंबर आपसे ऊपर है और आपको पता ही होगा 4 नंबर पे jrf हो जाता है और नहीं भी होता है, ठीक है। अगर 4 नंबर नहीं है तो आप jrf से रह जाएंगे, ठीक है। इसीलिए ज़रूरी है कि आप इन 30 नंबरों को, यानी कि जो Part-A है उसको अंडर एस्टिमेट ना करें, उसकी तैयारी करते रहें। अब बात आती है कि 50 दिन बचे हैं, उनमें हम पार्ट ए की तैयारी कैसे करें। तो देखिए, अब मैं आपसे बिल्कुल भी ये नहीं कहूँगी कि आप पार्ट ए के टॉपिक वाइज पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनको पढ़ो, उनके क्वेश्चन सोल्व करो, क्योंकि इस तरीके से टाइम टेकिंग हो जाएगा। और अभी इन 50 दिनों में आपको पार्ट बी भी करना है, पार्ट सी भी करना है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप पार्ट ए को ही लेके बैठे रहेंगे तो काम चल जाएगा। ऐसा करना है कि पार्ट बी और सी को भी आप टाइम देते रहें और थोड़ा सा टाइम निकाल के पार्ट ए को भी दे दिया जाए। अब तरीका कैसे रहने वाला है, तो मैं आपसे ये कहूँगी कि पार्ट ए के जो पी वाई क्यूज़ हैं आप उनको सोल्व कर लीजिए। और कितने पी वाई क्यूज़ सोल्व करने हैं आपको, सोल्व करने हैं 2017 से लगा करके 2023 तक आपको सारे पेपर सोल्व करने हैं। मतलब उनके अंदर जितने भी पार्ट ए के क्वेश्चन हैं। अब 27 है, 28, 2019, 20, 21, 22, 23। तो देखो यहाँ दो पेपर इसके हैं, शिफ्ट वन और शिफ्ट टू के दो पेपर यहाँ हैं, दो पेपर यहाँ हैं, दो यहाँ, दो पेपर यहाँ पर मिलेंगे आपको, दो यहाँ हैं, दो यहाँ है और दो यहाँ है। तो देखिए कितने हो गए, one two three four five six seven, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो 14 पेपर हो गए हैं, ठीक है। और अगर आपको लगता है ये ज़्यादा है तो एटलीस्ट आप 2018 तक तो ज़रूर ही सारे क्वेश्चन को सोल्व करेंगे, ठीक है। 2018 तक भी लगाएं तो आपके पास जो है यहाँ 12 पेपर हो गए हैं और 12 पेपर हो गए हैं और एक पेपर में कितने क्वेश्चन आते हैं, एक पेपर में आते हैं 20 क्वेश्चन, ठीक है। तो कितना हो गया, 240। 240 जो है आपके पास टोटल क्वेश्चन हो जाएंगे। अब इन 240 क्वेश्चन को आपको 50 दिन में डिवाइड करना है, तो अगर मैं इसको 5 से डिवाइड करना चाहूँ तो कितना हो जाएगा, 48, ठीक है। मतलब 48 डेज के अंदर आप 2023 से लगा करके 2028 तक सारे क्वेश्चन सोल्व कर लेंगे, ठीक है। एक बार फिर से समाप्त कर देती हूँ आपको, 2018 से लेकर के 2023 तक जितने भी PYQs आए हैं पार्ट ए के अंदर, आपको उन सभी को सॉल्व करना है। कितने क्वेश्चन आए हैं, पेपर हुए हैं यहाँ पर 12, एक पेपर के अंदर 20 क्वेश्चन है, तो मतलब कि 2400 आपके पास टोटल क्वेश्चन है, 24 तो आपके पास टोटल क्वेश्चन है। और इन टोटल क्वेश्चंस को आपको कितने दिन में सोल्व करना है, 48 डेज में, 48 दिनों में आप ये क्वेश्चन सोल्व करेंगे। किस तरीके से करने हैं ये क्वेश्चन सोल्व आपको, एक दिन में 5 क्वेश्चन, यानी 5 PYQs पर डे। तो ये तो कोई बड़ा टास्क बिल्कुल भी नहीं है कि आपको एक दिन में केवल 5 क्वेश्चन सोल्व करने हैं, ठीक है। एक दिन में केवल 5 क्वेश्चन को उठाइए और सोल्व कर लीजिए।
और रैंडम नहीं उठाना है, कोई पेपर लेके चलना है। जैसे आपने 2023 का स्टार्ट किया है तो 2023 शिफ्ट वन का जो पेपर है आपका चार दिन में पूरा हो जाना चाहिए। मतलब पाँच क्वेश्चन एक दिन है, पाँच क्वेश्चन एक दिन, पाँच क्वेश्चन एक दिन और पाँच क्वेश्चन एक दिन, इस तरीके से जो है आप इसको आराम से चार दिन में पूरा कर सकते हैं। ठीक है, अब कुछ बातें और आपको याद रखनी है। क्या बातें याद रखनी है? सबसे पहले तो आपको फिक्स टाइम अपना करना पड़ेगा, टाइम फिक्स करना पड़ेगा कि किस टाइम आप पार्ट ए को पढ़ना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि देखो ये टाइम ऐसा है कि आप अपने पार्ट बी और सी पर ध्यान दे रहे हैं, तो अगर ए के लिए टाइम फिक्स नहीं करोगे तो हो सकता है आप पार्ट ए ना ही करें। ठीक है, क्योंकि बी और सी पर ध्यान, सारा ध्यान है तो पार्ट ए नहीं हो पाएगा। इसलिए आपको अपना टाइम फिक्स करना पड़ेगा कि पूरे दिन में ये टाइम ऐसा है जिसमें मैं ये पांच क्वेश्चन सोल्व करूंगा। ठीक है, तो यहाँ आपको टाइम फिक्स करना पड़ेगा और मेरे हिसाब से 30 से 45 मिनट या फिर मैक्सिमम एक घंटा आपको देना ही है पार्ट ए के लिए। अगर आप पांच क्वेश्चन जल्दी कर लेते हैं, आपकी कैचिंग पावर अच्छी है पार्ट ए के रिगार्ड में, थोड़ा सा कैलकुलेशन में, तो आप इसको 30 मिनट में भी कर सकते हैं पांच क्वेश्चन बिल्कुल आराम से। लेकिन फिर भी पूरे एक दिन में एक घंटा निकालना बड़ी बात बिल्कुल भी नहीं है, और एक घंटा तो मैक्सिमम मैंने कहा है, पांच क्वेश्चन में आपको 30 से 45 मिनट आराम से आप कर लेंगे। तो फर्स्ट तो आपको टाइम फिक्स करना है कि दिन में मानो आपको तीन बजे आपने फिक्स कर लिया है तो अपने फ़ोन में अलार्म लगा लीजिए, तीन बजे का अलार्म लग जाएगा, उसमें आएगा लिखा हुआ कि पार्ट ए के क्वेश्चन सोल्व करने हैं, तो तीन बजे का आप रिमाइंडर लगाएंगे और तीन बजते ही आप अपने पांच क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। सेकंड आपको क्या करना है, अपना जो प्लेस है उसको फिक्स करना है कि तीन बजते ही घर में किसी भी पर्टिकुलर जगह में मैं इन पांच क्वेश्चन को सोल्व करूंगा। तो तीन बजे और वो जगह पर आप जाके बैठ जाएंगे, अपने पांच क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तरीका क्या होगा सोल्व करने का, कोई भी क्वेश्चन आपके सामने विजिबल है, आइदर आप मेरी वीडियो से पार्ट ए करते हैं, क्योंकि पार्ट ए पर मैंने भी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं, अगर आप मेरी वीडियो से करते हैं तो भी, अगर आप सीधा वेबसाइट से क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करके उससे पढ़ते हैं तो भी, या फिर आप कहीं से भी अगर पार्ट ए की तैयारी कर रहे हैं तो उसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि सबसे पहले क्वेश्चन जो आपको विजिबल है उसे एक बार अच्छे से पढ़ें, खुद समझें और खुद सोल्व करने की कोशिश करें। उसका आंसर अभी तुरंत ना देखें, बस क्वेश्चन को पढ़ लें, उसको समझें ध्यान से और खुद सोल्व करने की कोशिश करें कि कैसे सोल्व हो सकता है। अगर नहीं होता है बाई चांस तो आप उसके आंसर पर मूव करें, आंसर को देखें और समझें। ठीक है, तो ये तरीका है, एकदम तुरंत से आंसर नहीं देखना है, क्वेश्चन पढ़ना है, समझना है, खुद सोल्व करने का ट्राई करना है। नहीं होता है देन आप उसका आंसर देख सकते हैं। तो ये तरीका रहेगा। ये तीन बातें आपको याद रखनी है। टाइम फिक्स करना है पार्ट ए के लिए, नंबर ऑफ क्वेश्चन हमने फिक्स कर लिए हैं, पांच क्वेश्चन करने हैं, टाइम फिक्स करना है, अपनी जगह फिक्स, फिक्स करनी है कहाँ बैठ के आप पढ़ेंगे। और तरीका क्या होगा, पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, समझेंगे, सोल्व करने की कोशिश करेंगे, नहीं सोल्व होता है तो तब आप उसके आंसर को चेकआउट कर सकते हैं और अच्छे से समझ सकते हैं।
तो ये एक तरीका है, आप पार्ट ए को अभी भी, अगर आपने अब आज से पहले एक भी पार्ट ए का क्वेश्चन नहीं किया है, एक बार उठा के भी नहीं देखा है, तो भी आप अगर ये टेक्निक अपनाते हैं तो इन 50 दिनों में आप टोटल 240 क्वेश्चन, मतलब 250 क्वेश्चन लगभग आप सॉल्व कर चुके होंगे। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि पेपर में आप फिर एक भी क्वेश्चन ना सोल्व कर पाएँ। और एक बात ये भी याद रखनी है कि पार्ट ए थोड़ा सा मैथमेटिक्स वाला होता है समहाउ, और मैथ हमें कब आता है, जब हम और बार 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 प्रैक्टिस करते हैं। तो आपको ये पांच क्वेश्चन दिन का टारगेट है आपका, तो इन पांच क्वेश्चनों को आपको इतने अच्छे से समझना है और एक दो बार फिर दिन में इसको प्रैक्टिस भी करना है, किस तरीके से आपने क्वेश्चन समझा है। तो आप अभी भी मान लो पार्ट बी पढ़ रहे हैं, थोड़े से बोर हो गए हैं, तो तुरंत से वो क्वेश्चन एक बार उठा लो और फिर से सोल्व करके देख लो खुद से ही, तो आपको थोड़ा बेटर फील होगा और क्वेश्चन भी आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपने एक बार पांच क्वेश्चन सोल्व कर लिए फिर आप उसको देख ही नहीं रहे हो, देखना भी है उसको, थोड़ा सा फिर से एक बार रिवाइज भी करना है कि अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो उसको किस तरीके से सोल्व करना है। ठीक है, तो ये सब तरीके हैं, अगर आप अपनाते हैं तो पार्ट ए को अच्छे से कर सकते हैं। ठीक है, और टारगेट आपको कितना लेना है एग्जाम के लिए? एग्जाम में आपके ऑब्वियसली 20 क्वेश्चन आते हैं, तो आपको टारगेट लेके चलना है कि कम से कम 10 क्वेश्चन तो मुझे सोल्व करने ही करने हैं। मतलब अपनी तैयारी को इस तरीके से लेके चलना है कि 15 में से 10 क्वेश्चन तो मुझे सोल्व करने ही हैं, या फिर और भी अगर मिनिमम करें तो 8 से 10 क्वेश्चन तो मेरे होने ही चाहिए। ये आपको टारगेट लेके चलना है। अब बिल्कुल भी बर्डन नहीं है इस चीज़ का कि आपको करने ही है, गलत हो या सही हो। मतलब आप ये टारगेट लेके चलें कि पार्ट ए में मुझे 10 क्वेश्चन तो सोल्व करने हैं, उस हिसाब से मुझे अपनी तैयारी करनी है। ठीक है, तो अब ये एक ऐसा तरीका है जिसमें कि आपका टाइम भी सेव हो सकता है और कम टाइम में आप अच्छा परफॉर्म भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो अभी से ही इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि दिन इतने नहीं हैं कि आप आराम से बैठ के सोचेंगे करेंगे। अभी से स्टार्ट कर दीजिए, इनफैक्ट आज से ही स्टार्ट कर दीजिए। पांच क्वेश्चन उठाइए 2023 के, और वे पांच क्वेश्चन अगर आपको पहले से आते हैं तो एक बार फिर से प्रैक्टिस कर लो, नहीं आते हैं तो उसको समझो और ट्राई करो करने का। ठीक है, चलिए, all the very best for your exam और फॉर योर दिस preparation. मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Till then bye bye, take care.